श्री शिवाय नमस्तुर्व्यम जये मातादी यदि आपका बच्चा पढ़ाई में कमजोर है या आदाश कमजोर है या आप भी किसी चीज को रख करके भूल जाते हैं आपको कई बाते यादी नहीं रहती है तो उनके लिए आपको एक छोटा सा उपाय करना है पुझी गुर इस बात का आप यकिन कीजिए ये पुझनी स्री पंडित प्रदीप जी मिस्रा दोरा बताये गए उपाय है अगर आप हमारे चैनल पर नहीं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजीए आए जानते हैं या उपाय कैसे करना है और कब करना है तो देखिए पुनीमा के दिर आपको किसी भी देशी गाय का दूद लेना है और दूद भी आपको लेना है गाय के चार थन होते हैं तो आगे वाले दो थनों से आपको दूद निकलवाना है यदि आपके घर के आसपास गाय का दूद मिलता है तो वहाँ चले जाए सामने बैठ करके उस दूद से और आपको कितना भी दूद मिल जाए एक कटोरी दोचार चम्मज दूद भी मिल जाए तो वो बहुती काफी है आप उस दूद को ले आए और रातरी बारा बजे आपको यह उपाय करना है इस बात का विशेश ध्यान रखें पूनिमा के दिन चांद पूर कलाओं में परिवर कर ले उस दूद को और उस दूद को आप रातरी बारा बजे दोनों हाथों से ले करके आप एक कटोरी में रख लें दोनों हाथों में रख करके चंद्रमा की रोशनी उस पर पढ़ने दे बारा बजे रात को यह उपाय करना है आप थोड़ी दिर बाद उस दूद को अपन उपाई कर लिया जाएगा तो आपकी आदाश तेज हो जाएगी आपको कभी बच्चों से कोई शिकायत नहीं रहेगी कि वे कुछ पढ़ाई में कमजोर है या पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं याद नहीं रहे पा रहा है तो इस बाद से चिंता आपकी हट जाएगी आप अप